तपती गर्मी से जूझ रहे उपराजधानी के लोगों को आज दोपहर में हुई हल्की सी बारिश से जहां कुछ देर के लिए राहत मिली, तो वहीं दिघोरी जैसे क्षेत्र के निवासियों के लिए यही बारिश नुकसान का सबब बनी है।
दोपहर में अचानक शहर में जोरदार बारिश हुई। इस दौरान शहर के कई इलाकों में तेज हवाओं के साथ न्यूनतम बारिश हुई। बारिश के साथ ही आई तेज आंधी के कारण शहर के दिघोरी क्षेत्र में पेड़ गिरने की घटना सामने आई है, जबकि बारिश के साथ चलती तेज हवाओं के कारण क्षेत्र के बिजली के तारों को भी नुकसान पहुंचा, जिससे घरों में बिजली की आपूर्ति बाधित रही। बिजली के गुल होने से क्षेत्र के लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि आज बुधवार सुबह शहर में मौसम सुबह से काफी साफ होने के साथ साथ तेज धूप से लोगों का बुरा हाल था, पर अचानक दोपहर के वक्त होते ही बादलों का भी आगमन शुरू हुआ और शहर के कई इलाकों में बारिश हुई, जबकि कुछ देर तक चलती हवाओं और बारिश के थमने के बाद फिर एक बार धूप लौट आई। INBCN News के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।